मुस्लिम महिलांको सुप्रेम नियार आईन आगोरे बाधा स्रुष्टी करी पारीब नही धार्मिक विश्वार छाड़ पत्र परेवी भरण पोषण पाईबाकु हगदार मुस्लिम महिलार मुस्लिम महिलांको अधिकार कुनेई बड़ राय सुणाई छंती सुप्रेम कोट आईन आगोरे बाधा स्रुष्टी करी पारीब नही कोणसी सांप्रदाईक को नियम किमबाद थार्मिक विश्वार च्छाड़ पत्र परेवी आईन द्रुष्टिरु स्वामी, पत्नीर भरण पोषण दायत्तों बाकु राय सुणाई छंतीम सुप्रीम कोट चाड़ पत्र परे पत्निंको भरण पसोन दबाकु नेई होईतबा एको आबेदन उपरे सुनानी करी एही राय दुई छन्ती सुप्रिम कोट सुप्रिम कोट रे तेलेंगानारो जोने मुस्लिम महिडा और तांको स्वामीं को मध्वरी 2017 रे होईतवाद छाड़ पत्र मामलारो सुनानी करी बड़ा राय सुनाई छन्ती सुप्रिम कोट पूरुसो मानों को गुरुहनी मानों कर भूमिखा एबंग पोरिबार प्रती समानों कर त्यागों को स्वामान जोनाई बार सुमय आसी जाई छी तेलो पत्नेंगो स्वामी आर्थकी को खेतरोरे मध्वर सोहाय ता करीवा आबशे को वली कोई छन्ती सुप्रिम कोट जज्जमेंट अगर काइदे से देखिये तो यह सभी के लिए एपलाई होता है मुस्लिम हो हिंदू हो कोई भी कोई भी रिलिजन का हो उस पे एपलाई होता है एक चीज़ दूसी चीज़ है कि सिफ डिवोस्ट वोमें के लिए नहीं है बलके जो लोग साथ रह रह रहे हैं यहीं सेपरेशन भी नहीं जिनका है जो दोनों हैपली साथ रह रहे हैं उनके लिए भी जज़्जमेंट अपलाई होगा कुछ ऐसे अब्जर्वेशन सुए हैं और यह हम लोग सोच नहीं सकते थे कि इतना बड़ा इतना अच्छा जज़्जमेंट आएगा और पूरे केस क एक नया डाइमेंशन दे दिया है यह फैसला इतिहासिक है और तमाम मुस्लिम महिलाओं के लिए एक राहत की एक गहरी सांस है आप सोचिए यह फैसले के तहट अब कोई भी तलाक शुदा मुस्लिम महिला गुजारा भत्ता के लिए बाकाइदा जो से यार पीसी की धारा 125 ह उसके तहट वो मिंटेनेंस अलाविंस की मांग कर सकती है जिसकी पूरती अनिवार्य होगी यानि की जो जो हक हर एक महिला को देश के सम्विधान ने दिये हैं वो ही सारे हक वो ही सारे प्राबधान का इस्तिमाल वो तलाक शुदा महिला भी कर सकती है मासी को कोड़ी हज्या टंका दबाकु महम्मद को निर्धेश देए थिले। को कि प्रदान मत्री निर्धेश देश देश में जब से नरेंद मोदी जी की सरकार आई है तो चाहे वो तीन तलाक के कानून को लाना हो और तीन तलाक समाप्त करना हो। की सरकार में लिए गए हैं। की सरकार में लिए हैं।